नमस्कार दोस्तों, पिछले कुछ महीने से Nawazuddin Siddiqui Ki Wife बहुत ज़्यादा चर्चा में थी और एक बार तो ऐसा लगा कि अब राखी सावंत और उर्फी जावेद का करियर पूरी तरह से खत्म हो जाएगा, क्योंकि आलिया दिन रात मीडिया की चर्चा में आने लगी थी। फिर कोर्ट ने जो है एक दिन सुलह करने को बोला कि दोनों मियाँ बीवी आपस में सुलह कर ले। नवाज ने सुलह करने के लिए वकील के थ्रू बात करनी भी चाहिए, लेकिन आलिया ने साफ-साफ मना कर दिया। उस समय आलिया का बयान आया था कि वो नवाज से तंग आ चुकी है और अपनी बेटी के साथ अकेले खुश है। अब उसे पूरा जीवन काटने के लिए किसी की जरूरत नहीं है, वो अकेले ही रहना चाहती है। लेकिन सोशल मीडिया के ज़माने में ऐसे हवा में बातें करने से कुछ नहीं होता। बसंती कौन से निशानची से निशाना लगवा के आम तोड़वा रही है, ये आज की डेट में ज़्यादा दिन तक छिपा नहीं रह सकता। सोशल मीडिया पर नवाज की वाइफ आलिया सिद्दीकी की एक आदमी के साथ में फोटो वायरल हो गई तो आलिया को लगा कि अब जो है पोल खुल गई है। तो पाँच छह दिन के बाद में उसने खुद ही जो है एक फोटो उसी अंकल के साथ में पोस्ट कर दी और एक इंटरव्यू के दौरान बयान दिया, क्या उसे खुश रहने का अधिकार नहीं है? मैं अपने नए रिश्ते के बारे में सोशल मीडिया पर शेयर नहीं करती, लेकिन हम दोनों का फोटो वायरल हो रहा था। मेरे नए प्यार को मेरी शादी टूटने की वजह बताया जा रहा था, जो कि पूरी तरह से गलत है। वो एक हीरा है और उसकी वजह से शादी नहीं टूटी। जिस समय आलिया ने अपने नए प्यार के लिए कहा कि वो एक हीरा है, वहीं एक कोने में ललित मोदी पौवा हाथ में लेकर बड़बड़ा रहा था। मुझे भी किसी ने हीरा बताया था मीडिया में खड़े होकर। खुद को जौहरी बता रही थी, लेकिन पंद्रह दिन के बाद ही कमीनी हीरे को छोड़कर भाग गई। तभी पास से एक गाड़ी तेज रफ्तार से निकली। थोड़ा गौर करने पर देखा तो उसमें सुष्मिता सेन बैठी हंस रही थी। ये देखकर ललित मोदी ने पौवा जमीन पर फेंक के मारा। पहले सुष्मिता सेन की गाड़ी की तरफ देखा जो बहुत दूर जा चुकी थी, फिर आलिया की तरफ देखा और कहा, चुनौतियां बना रही है मीडिया के सामने। इतना कहकर ललित मोदी जंगल की ओर कूच कर गया। इधर आलिया जो है अपनी धुन में फेंके जा रही थी। उसने आगे कहा, मैंने 19 साल की शादी में सिर्फ दर्द सहा, मैं अब जीना नहीं चाहती। मैंने ये शादी खुश रहने के लिए तोड़ी है। मुझे धन दौलत कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ प्यार चाहिए। जब आलिया धन दौलत और प्यार की बातें कर रही थी, वहीं सामने, ठीक सामने धन दौलत वहीं पर बैठी हुई थी। उन्होंने आलिया की तरफ चौंक कर देखा तो आलिया ने जो है उनको एक आंख मारी और चुप रहने को बोला और मीडिया से बतलाने में बिजी हो गई। धन दौलत भी समझ गई, लंबी लंबी फेंक रही है, वरना आएगी तो मेरे ही पास। प्यार की बात करते समय वहीं पर एक कोने में कोई चादर ताने सो रहा था। एक राहगीर ने उसको लात मारते हुए बोला, कुंभकर्ण यहाँ पर सो रहा है, वहां तुझे कोई तलाश कर रहा है। प्यार उठा, कपड़े झाड़े, आलिया की तरफ बड़ी उम्मीद से देखा और मन ही मन सोचा, अब मेरे भी दिन बदलने वाले हैं, अब मैं भी लोगों की चाहत में शामिल हूं।
प्यार आलिया की तरफ बढ़ा और जैसे ही आलिया की नज़र प्यार पर पड़ी तो आलिया ने अपना बैग उठाया, तेजी से भागी जैसे कोई भूत पीछे पड़ा हो और एकदम तेज निकल गई। प्यार फिर से उदास हुआ, वापस चादर तान कर सो गया क्योंकि वो जानता है उसकी ज़रूरत आजकल किसी को नहीं है। दरअसल आलिया ने अपने नए बॉयफ्रेंड के बारे में मीडिया में इसलिए बताया क्योंकि उसकी पोल खुल चुकी थी, वरना ये अभी भी घर के बाहर रोने धोने का नाटक करके अबला, बेबस और बेचारी बनी रहती। अभी कुछ हफ्ते पहले ये जो है विक्टिम कार्ड खेल रही थी कि इसके पास में खाने को पैसे नहीं है, वीडियो बना के बोल रही थी कि इसको घर से बाहर निकाल दिया। इंटरव्यू में बार बार कह रही थी कि इसका अफेयर तीन चार साल पुराना है, लेकिन कुछ हफ्ते पहले कह रही थी कि ये अकेली है। आलिया का नया आशिक दुबई में रहता है, वैसे वो कायदे से इटालियन है, IT sector में काम करता है और करोड़ों की दौलत का मालिक है। आलिया ने कहा कि उसने 19 साल दर्द झेला, जबकि ये खुद नवाज के फेमस होने के बाद इससे शादी करने मुंबई आई थी, जबकि इसकी पहली शादी टूट चुकी थी जब वो शादी इसने नवाज से छिपा के रखी। इसने कहा कि इसे धन दौलत कुछ नहीं चाहिए, जबकि मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार कथित तौर पर आलिया ने तलाक के बदले में 30 करोड़ रुपए की डिमांड की है। वैसे ये खुद जो है नवाज से अलग 10 से 15 करोड़ की मालकिन बताई जाती है। अब सोचने वाली बात यह है कि अगर इसके पास सच में 10-15 करोड़ की नेटवर्थ है तो बिना काम के इतना सारा पैसा आया कहाँ से? दूसरी बात कि पैसा नहीं चाहिए तो 30 करोड़ की डिमांड क्यों? करोड़ों रुपए बिना मेहनत के बैंक में जमाए, करोड़ों का नया मुर्गा पकड़ के जकड़ लिया है, फिर भी 30 करोड़ रुपए चाहिए और फिर कहती है कि इसे धन दौलत नहीं चाहिए, प्यार चाहिए। देख रहा है विनोद? ओ विनोद, बहुत दिन से तूने कुछ नहीं देखा, आके देख तेरी पीठ पीछे कैसे कैसे गुल खिलाए जा रहे हैं। देख रहा है ना? अच्छा देख रहा है, फिर ठीक है। बच्चों के नाम पर ऐसी तबला नारी, सॉरी अबला नारी करोड़ों रुपए की डिमांड करती है, उसको करोड़ों रुपए क्यों चाहिए? और फिर जो है ये अबला नारी बनकर विक्टिम कार्ड भी खेलती हैं। खुद पति से तलाक तलाक खेलकर विक्टिम कार्ड खेलना, पर्दे के पीछे अपना हारमोनियम बजवा के रहना, जब ये ऑलरेडी मूव ऑन कर चुकी है तो फिर इतना सारा नाटक क्यों? ये खुद करोड़ों की मालकिन है तो 30 करोड़ की जो डिमांड की जा रही है कथित रूप से, वो क्यों? ये एलुमनी का एक जो है नियम वहाँ पर लागू होता है जहाँ पर औरत सच में बेबस है, आर्थिक रूप से कमजोर है, लेकिन जो ऑलरेडी करोड़ों की संपत्ति की मालकिन है वहाँ पर यह नियम लागू नहीं होता है, खासकर तब जब औरत पहले ही तलाक से पहले ही मूव ऑन कर चुकी है। ऐसी औरतें होती है जिनकी वजह से तलाक के मामलों में जो बाकी औरतें होती है ना, उनको भी शक की नज़रों से देखा जाता है।
कुछ भी चाहिए तो बस फीमेल बनकर, नहीं फीमेल तो होती हैं, मतलब विक्टिम कार्ड खेलना शुरू कर दो। आधी जनता तो आंख बंद करके उसके साथ में वैसे ही समर्थन दे देगी कि औरत है तो सही है, औरत है तो बेचारी है, औरत है तो हंड्रेड परसेंट विक्टिम ही होगी, आदमी है तो एक हज़ार परसेंट जल्लाद होगा, नालायक होगा। बस इसी पूर्वाग्रह की वजह से ऐसी औरतें विक्टिम बनी हुई थी और हमेशा बनी रहेंगी। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि इसके आशिक की फोटो वायरल हो गई, वरना ये तो जो है अब तक दुखियारी बनी मीडिया में रोती पीटती रहती। खुद के लिए पूछती कि उसे खुश रहने का हक नहीं है, मतलब सब कुछ कर रही है लेकिन बावजूद इसके पूछती है कि खुश रहने का हक नहीं है। सही बात है, इसे खुश रहने का पूरा पूरा हक है, लेकिन अगले आदमी की ज़िंदगी को जहन्नुम बना दो। क्यों? क्योंकि इसे खुश रहने का हक है।